आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमें दो कॉलम्स दिए हैं, column first and column second. हमें इन दोनों को मैच करके अप्रोप्रिएट चॉइस को मार्क करना है, ठीक है। तो फर्स्ट कॉलम में हमें क्या है, एटम्स दिए हुए हैं, फॉस्फोरस, क्रोमियम, आयरन, सिलिकॉन। और कॉलम सेकंड में हमें नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स दिए हैं, ठीक है। फर्स्ट कॉलम में क्या दिया है, एटम, सेकंड कॉलम में क्या दिया है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स, और हमें इन्हें मैच करना है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के थ्रू हम इसे मैच करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं फॉस्फोरस, जिसका एटॉमिक नंबर है 15, ठीक है। तो हमारी इलेक्ट्रॉन की फिलिंग कैसे होती है, one s two, two s two, two p six, ठीक है, in the order of increasing energy, okay. Then यहाँ तक हो गए ten, then one s two, two s two, two p six, three s two, three p three, ठीक है। तो अगर हम काउंट करें तो ये हो गए यहाँ तक ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, okay. तो हम लोग आउटर मोस्ट शेल में देखेंगे कि कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो two p three, three p three है यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरीके से तीन इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो यहाँ पे कितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो गए, थ्री अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो गए। तो इस केस में कितने, थ्री अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, ओके। तो हमारा ए किससे मैच कर रहा है, ए हमारा मैच कर रहा है थ्री से, ओके। तो यहाँ पे एक ही ऑप्शन में दिख रहा है ये, अब बाकियों को फॉलो करते हैं अपन। फिर है हमारे पास क्रोमियम। क्रोमियम का एटॉमिक नंबर होता है 24। हमें एक चीज़ ध्यान रखनी है, क्रोमियम और कॉपर के केस में एक्सेप्शनल कॉन्फ़िगरेशन होती है। एक्सेप्शनल कॉन्फ़िगरेशन कैसे होती है हम देखते हैं। तो 24 के लिए फिल करते हैं सबसे पहले one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, then यहाँ पे आता है फोर एस थ्री डी। तो आइडियली अगर हम देखें तो four s two three d four होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे एक्सेप्शनल कॉन्फ़िगरेशन होती है और वो कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाती है, four s one three d five. क्यों होती है, क्योंकि हाफ फिल्ड और फुल फिल्ड शेल्स जो होते हैं वो ज़्यादा स्टेबल होते हैं। अगर मैं थ्री डी फोर लिखूंगी तो हाफ फिल्ड शेल्स नहीं हो पाएंगे, यही थ्री डी फाइव के केस में हाफ फिल्ड शेल्स हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे फोर एस वन के केस में एक इलेक्ट्रॉन आ गया और थ्री डी फाइव के केस में इस तरीके से पांच इलेक्ट्रॉन आ गए, ठीक है। तो टोटल अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने हो गए, सिक्स अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, राइट। तो हमारा जो बी है वो किससे मैच कर गया, फर्स्ट से, बी मैच कर गया फर्स्ट से, ठीक है। अब चलते हैं आयरन पे, आयरन 26। तो आयरन की कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं one s two, two s two, two p six, three S two, three P six, four S two और थ्री डी सिक्स, ठीक है। तो इस तरीके से जो होती है आयरन की कॉन्फ़िगरेशन हो जाती है। अब थ्री डी सिक्स के केस में one two three four five and one six, तो टोटल अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने हो गए, फोर अनपेड इलेक्ट्रॉन हो गए आयरन के केस में, ठीक है। तो सी हमारा किससे मैच कर जाएगा, फोर्थ से। लास्ट चलते हैं सिलिकॉन, डी क्या है हमारा, सिलिकॉन, ठीक है। अब सिलिकॉन के केस में जो एटॉमिक नंबर है फोर्टीन, मतलब इलेक्ट्रॉन्स फोर्टीन, तो one S two, two S two, two P six, तो यहाँ तक तो टेन हो गया, then three S two, three P two, ठीक है। तो ये फोर्टीन इलेक्ट्रॉन्स हो गए। अब फोर्टीन इलेक्ट्रॉन्स में जो लास्ट है थ्री पी, तो उसमें दो इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, और दो ही अनपेड इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, तो डी हमारा किससे मैच कर गया, डी हमारा मैच कर गया सेकंड से, ठीक है। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन थर्ड, बाकी ऑप्शंस रॉन्ग हो जाएंगे। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।